आज हम Upload नाम की एक वेब सीरीज को लेकर आलोचना करेंगे, जहां पर एक ऐसा भविष्य दिखाया जाता है जहां इंसान मरने के बाद उसके बॉडी को फ्रीज करके रखा जाता है और उसके मेमोरी को एक वर्चुअल रियलिटी में अपलोड कर दिया जाता है। बाहर से देखने से तो ये वीडियो गेम का कोई कैरेक्टर लगेगा, मगर उसमें एक्चुअल इंसान का इमोशन और मेमोरी भी होती है, जिससे कि कोई भी मरने के बाद जब तक चाहे जिंदा रह सकता है। वो अपने जिंदा दोस्त और परिवार के लोगों के साथ भी वहीं से बात कर सकते हैं। इसे वो लोग वर्चुअल हेवन भी कहते हैं और जो कंपनी इस फैसिलिटी को मेंटेन करते हैं उसका नाम है Upload. इस वेब सीरीज के शुरू में नेथन नाम की एक कंप्यूटर इंजीनियर को दिखाया जाता है, जो कि एक ऑटोमेटिक गाड़ी चढ़ के फैमिली डिनर के लिए जा रहा है। भविष्य के गाड़ी का खासियत ये है कि वो अपने आप चलता है और एक्सीडेंट होने के चांस लगभग जीरो है। घर जाके वो परिवार के साथ डिनर करता है, जहां पर उसकी गर्लफ्रेंड इंग्रिड भी मौजूद थी, जो कि बहुत ही अमीर थी। परंतु वो अपनी गर्लफ्रेंड को पसंद नहीं करता था क्योंकि वो कुछ ज्यादा ही प्रोटेक्टिव थी। नेथन एक फैमिली पर्सन था और उसकी गर्लफ्रेंड मटेरियलिस्टिक थी। डिनर के बाद नेथन को उसके नीस के साथ नाचते हुए देख के इंग्रिड जेलस फील करती है और नेथन को उसके साथ आने के लिए कहती है। अगले सीन में उन दोनों को गाड़ी के बैक सीट पर प्यार करते हुए देखा जाता है। इसके बाद नेथन एक ग्रोसरी स्टोर जाता है, फिर घर जाने के लिए गाड़ी में आके देखता है कि ऑटोमेटिक गाड़ी के अंदर कुछ प्रॉब्लम शुरू हो गई है, जिससे उसका वॉइस कंट्रोल काम नहीं करता है और गाड़ी क्रैश हो जाता है। फिर उसे हॉस्पिटल ले जाया जाता है। वहां पर उसका कंडीशन देख के डॉक्टर्स बोलते हैं कि ये अभी मर जाएगा, तो अच्छा है इसके पहले ही इसे वर्चुअल वर्ल्ड में अपलोड कर दिया जाए। हॉस्पिटल पर इंग्रिड भी पहुंच जाती है और उसके कहने पर ही नेथन अपलोड होने के कॉन्ट्रैक्ट में साइन करने के लिए मजबूर हो जाता है और इसका सारा खर्चा इंग्रिड की फैमिली उठाते हैं। इसके बाद एक रूम में ले जाकर नेथन का सर धड़ से अलग कर दिया जाता है और उसे वर्चुअल वर्ल्ड में अपलोड कर दिया जाता है। वहाँ पे उसे नोरा नाम की एक लड़की की आवाज सुनाई देता है, जिसे कि नेथन की एंजल के रूप में अपॉइंट किया गया है। यहाँ पर बता दूं कि इस फैसिलिटी में हर एक गाइड को एंजल बुलाया जाता है। नोरा नेथन से बहुत सारा सवाल पूछता है, ये चेक करने के लिए कि नेथन के मेमोरी ठीक ठाक काम कर रहा है या नहीं।
नोरा नेथन के अवतार क्रिएट करती है और इंटेंशनली उसका कुछ बाल ऊपर की तरफ उठा के रखती है। इसके बाद नेथन आंख खोलता है और वर्चुअल वर्ल्ड को देखता है। नोरा उसे बताती है कि नेथन लेकव्यू आफ्टरलाइफ में है, जो कि इस कंपनी का एक प्रीमियम पैकेज के अंदर आता है, और बताती है कि ये जगह ऐसे तैयार किया गया है कि हर एक को अपनी पसंद का चीज मिल सके। जैसे कि नेथन के पास वाला बिल्डिंग एक बॉलिंग रूम है, परंतु जिसे चर्च जाना पसंद है वो उसी बिल्डिंग में जाके बॉलिंग रूम की जगह चर्च देख पाएगा। दूसरी तरफ परिवार को याद करके नेथन रो पड़ता है तो नोरा उसे दिलासा देती है और सुला देती है। सुबह उठ के नेथन देखता है कि वर्चुअल खाना खाने के लिए भी उसे वहां से खरीदना पड़ेगा, लेकिन वो खुद के अकाउंट से पेमेंट भी नहीं कर सकता है क्योंकि इंग्रिड के फैमिली अकाउंट से उसे अपलोड किया गया है। और तभी उसे पता चलता है कि इंग्रिड उसके साथ कुछ भी कर सकती है और अगर चाहे तो उसे वर्चुअल वर्ल्ड से डिलीट भी कर सकती है। दूसरी एक सीन में नेथन अपनी बालकनी से पूरे लेक का आनंद उठा रहा होता है और उसे पता चलता है कि लेक के सीजन वो अपनी मूड के हिसाब से चेंज कर सकता है। इसके बाद वो इंग्रिड की दादी से मिलता है जो कि ब्लैक एंड व्हाइट में थी, क्योंकि जब उसे अपलोड की गई थी तो उसके एवटार एक ब्लैक एंड व्हाइट तस्वीर को देख के बनाया गया था। फिर नेथन इंग्रिड को कॉल करके देखता है कि वो किसी पार्टी में मजे कर रही है। इससे नेथन को और भी बुरा लगता है। उसके बाद नोरा को दिखाई जाती है उसके पापा के साथ, जिनकी शारीरिक स्थिति कुछ खास नहीं है और वो कभी भी मर सकता है। नोरा अपने पापा को अपलोड करना चाहती है, मगर उसके पापा सोचता है उनकी बीवी एक्चुअल हेवन में है, ना कि उस वर्चुअल वर्ल्ड में, इसलिए वो खुद को अपलोड नहीं करना चाहते हैं। इस तरफ नेथन लॉबी में जाके बहुत सारे ब्रेकफास्ट ऑप्शन देख के चौंक जाता है, परंतु वहाँ का नियम अनुसार 10 बजते ही सारा खाना गायब हो जाता है। तभी नेथन ल्यूक नाम की एक अपलोडेड इंसान से मिलता है जो कि प्रोग्रामिंग ग्लिच को यूज करके अनलिमिटेड खाना कैसे लेते हैं वो सीख गया था। फिर ल्यूक उसे टोरेंट दिखाता है और कहता है कि वो टोरेंट ही असली दुनिया और वर्चुअल दुनिया की कनेक्टिविटी है, जो कि बहुत ही खतरनाक है और कोई अगर इस वर्चुअल दुनिया से तंग आ जाता है तो वो उस टोरेंट के अंदर जाके खुद की प्रोग्राम को नष्ट कर देते हैं। फिर उसे पता चलता है कि लेकव्यू अपार्टमेंट में हजारों लोग रहते हैं, परंतु यूनिक प्रोग्राम की वजह से उन लोगों को सिर्फ कुछ ही फ्लोर्स के लोग दिखाई देते हैं। कंपनी ऐसे करते हैं ताकि ये जगह ज्यादा क्राउडेड ना दिखे। यहाँ का हर एक चीज नकली देखकर वो फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है और उसके बाल जो कि उठा हुआ होता है उसे लेकर वो और भी परेशान हो जाता है, तो वो गुस्से में टोरेंट की तरफ चलने लगता है। तभी नोरा वर्चुअल एवटार में वहां पहुंचती है और उसे समझाती है नेथन को नोरा अपने एक्चुअल नाम भी बताती है क्योंकि नेथन बस उसे एंजल ही बुलाता है। जब शाम को नोरा काम खत्म करके घर जाती है तो नोरा के कंप्यूटर से नेथन की कुछ पर्टिकुलर मेमोरी फाइल अपने आप डिलीट हो जाते हैं। नोरा घर जाके एक लड़के से डेट करती है जो कि उसे नाइटली बोल के एक डेटिंग ऐप से मिला है। भविष्य में हर एक के छाती में एक कैमरा रहता है और सेक्स करने से पहले उस कैमरे में अपना मंजूरी देना पड़ता है। इस तरफ नेथन को एक वर्चुअल पेट डॉग दिया जाता है जो कि बात कर सकता है। एक्चुअली उस डॉग को रियल वर्ल्ड से एक थेरेपिस्ट कंट्रोल करता है और वो थेरेपिस्ट नेथन को 5 लोगों का नाम नोट डाउन करने के लिए कहता है जिससे वो आज मिलेगा। फिर वो बाहर जाके डायलन से मिलता है जिसे कि 12 साल के उम्र में ही अपलोड कर दिया गया था और वो खेलने में बिजी रहता है तो ज्यादा बात नहीं कर पाता है। फिर नेथन बिल्डिंग में डेविड चोक नाम की एक बूढ़ा आदमी से मिलता है जो कि अपलोड होने से पहले दुनिया का दूसरी सबसे बड़ी प्राइवेट कंपनी का मालिक था। वो अभी बेशुमार दौलत के मालिक है और आफ्टर लाइफ में मजे से रह रहा है। जब डेविड नेथन को पूछता है कि वो अपलोड होने से पहले क्या करता था तो वो बताता है कि वो और उसका दोस्त जेमी एक ऐप प्रोग्राम कर रहे थे जहां पर लोग खुद को फ्रीली अपलोड कर सकते हैं और अपने परिवार के साथ रह सकते हैं, ताकि अभी इस लेक व्यू के मालिक छोटी छोटी चीजों के लिए जो उल्टा सीधा पैसा चार्ज करता है उससे लोग बच सके। ये सुन के डेविड ऐसे ही नेथन को बोलता है कि वो एक $6 बिलियन की वैल्यूएशन वाली कंपनी को डुबाने चला था, तो शायद इसीलिए उसके गाड़ी को क्रैश करवा के उसका मर्डर करवाया गया है। Upload वेब सीरीज में इसके बाद क्या होता है जानने के लिए राइट साइड के वीडियो पर क्लिक करें और अगर आप ऐसे ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।